Hello everyone, welcome to Market Mastery और शुरू करते हैं कल के मार्केट आउटलुक के साथ। सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया है तो, ताकि हम लोग ऐसे रेगुलर वीडियोस रेगुलर बनाते रहे। अब देखते हैं मंगलवार को मार्केट में क्या हुआ। मंगलवार को nifty एक रेंज बाउंड जोन में ही था, दोजी कैंडल फॉर्मेशन है ऑल टाइम हाई के आसपास, और जब भी ऑल टाइम हाई के आसपास दोजी कैंडल फॉर्मेशन होता है तो ये एक इंडिकेशन होता है कि हमें एक मेजर मूवमेंट मिलेगा, either upside either down side. तो हमें किस तरह से प्ले करना है वो हम लोग देखेंगे। nifty में अभी भी बाय ऑन डिप्स का स्ट्रेटेजी रहेगा हमारा, और अगर हमें nifty बाय करनी है तो 24,500 के आसपास जो आवरली पे हमें सुपर ट्रेंड का सपोर्ट दिख रहा है वहां पे हम लोग बाय करेंगे। अब इसको सपोर्ट करने के लिए हम लोग ये भी देखेंगे कि ओआई डेटा हमें सपोर्ट कर रहा है कि नहीं। तो 24,500 पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है पर उतना भी मेजर नहीं है। अगर हम लोग 25 जुलाई का डेटा देखते हैं तो वहां पे भी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं दिखाई दे रहा है, हालांकि 24,600 पे ही अभी सपोर्ट दिखाई दे रहा है हमें। तो 24,600 का सपोर्ट लेके हो सकता है आज का दिन छुट्टी है तो कल most probably market gap up open हो सकता है। वहीं अगर हम लोग BANKNIFTY देखने जाए, मैं आपको पहले बताना चाहूंगा nifty में अगर हमें सेल साइड पोजीशन लेनी है तो कहाँ लेंगे। 24,500 पे अगर हम लोग बाय करते हैं, अगर नीचे मिलता है हमें तो हमारा आइडियल स्टॉप लॉस रहेगा 100 पॉइंट्स का, लेकिन सेल पोजीशन हमें क्रिएट करनी पड़ेगी 24,100। 24,100 एक मेजर सपोर्ट है nifty के लिए। अगर हमें कोई भी सेल पोजीशन बनानी है तो 24,100 के नीचे अगर nifty जाता है तो ही हम सेल साइड में बैठेंगे, तब तक कोई सेल साइड पोजीशन बनती नहीं है nifty में। वही अगर हम लोग BANKNIFTY देखने जाए तो BANKNIFTY देखेंगे तो BANKNIFTY कंपैरेटिवली ऐसे लग रहा है कि सपोर्ट ले रहा है। मतलब देखिए यहाँ पे काफी दिनों से एक रेंज बाउंड मूवमेंट दिखाई दे रहा था और वहां पे वो एक नीचे जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मार्केट उसे नीचे नहीं जाने दे रहा है। तो BANKNIFTY ऐसे लग रहा है वहां पे सपोर्ट ले रहा है। अब इसको सपोर्टिंग अगर हम लोग BANKNIFTY का ओआई डेटा देखेंगे तो देखिए मेजर जो रेजिस्टेंस है वो 52,500 के आसपास है, लेकिन सपोर्ट है 52,400 और उसके बाद 52,000। तो 52,400 का सपोर्ट दिखाई दे रहा है। उसके बाद हमने 52,000 ये जो लेवल है ये काफी स्ट्रॉन्ग लेवल है और इसे ब्रीच करना काफी डिफिकल्ट रहेगा BANKNIFTY के लिए। तो what will be our ideal strategy? अगर हमें BANKNIFTY 52,000 के आसपास मिलता है, आवरली चार्ट देख रहे हैं, हमें डेफिनेटली यहाँ पे उसको बाय करना है और हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो ये रहेगा 51,700 के आसपास। अगर 51,700 ब्रीच होगा तभी हम लोग BANKNIFTY में एक सेल पोजीशन क्रिएट करेंगे। तब तक के लिए हमें बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रखनी है BANKNIFTY में भी। तो कल के लिए इतना ही। Thank you for watching.